हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने channel में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं नेपाल वन ओडीआई, मतलब नेपाल के जो ओडीआई हो रहे हैं ना, उसमें यहाँ पर ये मुकाबला होने वाला है। दूसरा मुकाबला टूर्नामेंट का, 25 मुकाबले खेले जाएंगे, मैं आपको पहले ही बताया था। और इसके बाद जो है यहाँ पर 23 मुकाबले खेले जाएंगे, क्योंकि ये चौबीसवां मतलब नीचे से चौबीसवां वैसे टूर्नामेंट का दूसरा मुकाबला है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे, पिछले टूर्नामेंट में क्या हुआ है 2019 में, भैया कौन से प्लेयर्स बढ़िया परफॉर्म कर कर आए हैं, कौन से नहीं, कुछ नए प्लेयर्स आए हैं तो उनके क्या stats हैं, उनके क्या stats नहीं हैं, वो सारी की सारी डिटेल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाना चाहिए, पर वैसे मैं अभी आपको यहाँ पर सारी की सारी डिटेल बता दूंगा। तो अगर कुछ भी अगर अपडेट नहीं दे पाता हूँ telegram पर, बट स्टिल आपको खुद आप अपनी टीम बना सकते हो। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास, जैसे मैंने आपको बताया टूर्नामेंट का दूसरा मुकाबला है, खेला जाएगा यहाँ पर Armed Police Force Club और Providence 1 के बीच में। इनका एक वुमेन का भी होता है, आ, मतलब ऐसे ही जैसे मैचेस यहाँ पर Prime Minister Cup 2021 men's के हो रहे हैं, वैसे ही वुमेंस के भी होते हैं। वुमेंस के मैचेस कहाँ चले थे? माई ड्रीम इलेवन ऐप पे चले थे, वहाँ पर आपने वुमेंस के मैचेस भी देखे होंगे। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 9:15 इंडियन टाइमिंग के हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा, लोकल टाइमिंग के हिसाब से 9:30 बजे। अब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ दूसरा मुकाबला है लास्ट एडिशन की अगर आप बात करो तो भैया फॉर्मर बहुत बढ़िया परफॉर्म इसको करके देकर गया था और सेकंड था इस अपने ग्रुप में यही टीम। अब यहाँ पर बात करूँ नेपाल पुलिस क्लब ने वो मुकाबला जीता था, मतलब वो टूर्नामेंट नेपाल पुलिस क्लब ने जीता था। Providence 1 को वो हरा कर आए थे कहाँ पर, सेमीफाइनल पर। अब वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो बहुत बढ़िया है, कोई भी चांस नहीं है रेन के। 11 डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर है। pitch report की अगर मैं बात करूँ, पहला गेम हुआ वहाँ पर ठीक ठाक रन्स बने, बट अगर आप देखो तो बॉलर्स बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहे। तो आप ये देखकर चलना कि जितने बॉलर रखोगे उतने ही बैट्समैन रखना, थोड़े से एक्स्ट्रा बॉलर मतलब एक एक्स्ट्रा बॉलर आप अपनी टीम में रख सकते हो। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर जो पहला मुकाबले में यहाँ पर बने हैं वो 287 रन, और 287 भैया बहुत ज़्यादा बन गए हैं अगर आप देखोगे, चेस नहीं हो पाए हैं वो रन। यहाँ पर अगर आप Armed Police Force Club की बात करोगे तो आपके पास पी एरी हैं, इनके क्लब से पिछले मुकाबले में मतलब 2019 में भैया इसी ने सबसे ज़्यादा रन मारे हैं, 162। Right hand batsman, right arm medium fast bowler आपके लिए 5 मैचेस में रन अगर आप देखो 162, एवरेज 40 की है। फिर उसके बाद शरद है आपके पास, right hand batsman, right arm off spin bowler. List A career की अगर आप बात करोगे 40 मैचेस में रन 1100, ओवर 56, विकेट 8, 5 मैचेस में अगर आप देखोगे तो भैया 2019 में रन 94 करें, एवरेज 23 की है, ओवर 29 और विकेट 5।
एक चीज़ मैं बता दूँ, लिस्टे करियर सिर्फ और सिर्फ इसी का आपको देखने को मिलेगा और आ, मतलब जो ना 2019 के नहीं खेले हैं मैचेस उसी के। क्यों मैंने दो मतलब लिस्टें क्यों नहीं लिखा है वो भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि भैया मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा था। अगर आप देखोगे ना इसका लिस्ट है तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, बट मुझे नहीं लगता है इतना बढ़िया परफॉर्म कर पाएगा। आपके ऊपर अगर आप रखना चाहते हो। ए बोरा की अगर मैं बात करूँ, चार मुकाबले खेले, ग्यारह रन करे, ओवर अगर आप देखो छब्बीस और विकेट पाँच, विकेट बहुत बढ़िया चटकाई है। बी रजमी आपके पास है, इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़िया है और मेरे हिसाब से होनी भी चाहिए क्योंकि एकमात्र मुकाबला खेला था, पाँच ओवर करवाए थे और तीन विकेट चटका लिए थे, बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म करके देकर गया है। सुभाष आपके पास है, राइट हैंड बैट्समैन, तेरह मैचेज में लिस्टे के तेरह मैचेज में रन अगर आप देखो 220 एवरेज 16 की है। उसके बाद के एस एरी आपके पास है, पाँच मैचेज में रन छः, ओवर इकतीस करवाए हैं, विकेट चार। दो हज़ार उन्नीस का टूर्नामेंट इतना बढ़िया रहा नहीं। और अगर आप देखो मैंने दोनों टीम में से देखा है एक ही प्लेयर ने छः विकेट चटकाए हैं, नहीं तो सबने भैया इतने ही चटकाए हैं। एवरेज भी दो हज़ार उन्नीस में इतनी बढ़िया रही नहीं थी, 2020 में कोई हुआ नहीं क्योंकि आपको पता कोविड आ गया था। और 2021 की अगर मैं बात करूँ तो अभी आपको खेलते हुए दिख रहे हैं प्लेयर। सुमित महाराजन आपके पास है, पाँच मैच में रन जो करें वो 120, एवरेज 24 की है। फिर उसके बाद बी काकरी आपके पास है, छः विकेट इसने चटकाई, जो मैंने आपको बताया कि भैया एक ही प्लेयर है जिसने छः विकेट चटकाई हैं, एक है शायद जिसने बारह चटकाई हैं, बट वो क्या खेल रहा है मुझे अभी के लिए याद नहीं, मैंने stats लिखे तो हैं, हाँ वो नहीं खेल रहा है वही तो, क्योंकि जिसने बारह चटकाए हैं ना वो वैसे Providence 1 के में था, बट अभी के लिए squad में नहीं है, वो आता है प्लेयर तो भैया रख लेना उससे, वो मैं आपको बता दूंगा telegram पर। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास, अगर आप देखोगे ए सिंह रटोड़ी आपके पास है, चार विकेट इसने झटकाई है, बढ़िया परफॉर्म करा है। आसिफ शेख बीच में रह गया हमारे पास, पाँच मैचेस में अगर आप देखोगे फोर्टी थ्री रन, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा नहीं है। जोरा आपके पास है, पाँच मैचेस में रन पचपन, एवरेज तेरह की है। बेंच की अगर आप बात करोगे शंकर राणा चार मैचेस में ग्यारह रन। उसके बाद अगर आप देखो आपके पास रिट गौतम है, राइट हैंड बैट्समैन, आठ मैचेस में वन नाइन्टी सेवन रन। मुझे इसकी पारी बहुत बढ़िया लगी है, अगर रिट गौतम खेलता तो आप पक्का ट्राई करना इस प्लेयर को। उसके बाद सूर्य आपके पास है, left hand batsman, slow left arm orthodox bowler, सात मैचेस में रन पाँच, विकेट दस, बढ़िया परफॉर्म करके देकर गया, आराम से ट्राई कर सकते हो। अब Providence 1 की अब अगर आप बात करोगे, इनके पास कई सारे नए प्लेयर हैं तो वो थोड़ा सा देख कर चलना। तीन मैचेस में अगर आप देखोगे रन इकहत्तर हैं, एवरेज पैंतीस की है, ओवर पंद्रह, विकेट चार। उसके बाद है Ansari, one of the best player इनकी टीम का, जो आपको रन भी मार कर दे देगा, प्लस साथ में विकेट भी चटका कर दे देगा, पाँच विकेट इसने चटकाई है। एम थापा चार मैचेस में रन सेवेंटी फाइव। उसके बाद दीपेश आपके पास है, चार मैचेस में अगर आप देखोगे तो भैया पच्चीस रन करे हैं, पच्चीस ओवर करवाए हैं और पाँच विकेट चटकाई हैं, बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म देकर गया है। उसके बाद राजन मगर आपके पास है, चार मैचेस में फोर्टी फाइव रन। सोनू मंडल आपके पास है, दो मैचेस में रन तेरह, विकेट दो, उसके बाद विवेक मेहता आपके पास है। देखो तीन प्लेयर ऐसे हैं जिनके stats नहीं मिले। विवेक मेहता है शायद जिसमें जिसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, बट अभी के लिए मैं रख नहीं रहा हूँ क्योंकि भैया मुझे stats नहीं पता है। एस यादव आपके पास है, चार मैचेज में रन्स बारह, ओवर ग्यारह, विकेट ज़ीरो। मनोज तमंग आपके पास है, छः मैच में आठ विकेट, ओडीडी में बहुत बढ़िया परफॉर्म आपको करके देकर गया। अगर आप देखोगे नीचे बेंच में जो प्लेयर है उसमें से एस उर्राव एक प्लेयर है जिसके stats मुझे मिले हैं, चार मैचेज में विकेट एक और रन्स दस, ओवर आपको करके दे देगा अगर ये खेलता है। यहाँ पर अगर आप टीम की बात करोगे तो आपके लिए बेस्ट टीम भी मैं लेकर आया हूँ जो मतलब मैंने अपने आप बनाई है, और जो प्लस थोड़ी सी मैंने जो है ये जो टीम्स है ना, ये ऊपर की दो टीम्स थोड़ा सा मैंने बैलेंस करने की सोची है साइड्स को, इसी वजह से यहाँ पर एक स्मॉल ग्रैंड लीग और एक ग्रैंड लीग की टीम है। बट यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं बात करूँ आपके पास स्मॉल लीग की टीम, अभी के लिए सबसे पहले प्लेयर्स की हम बात करेंगे क्योंकि सिलेक्शन अगर आप देखोगे मेरे हिसाब से तो भैया थोड़ी सी अटपटी सिलेक्शन है। एस काकुरेल को मत भी लो क्योंकि शायद ये खेले भी ना, अगर खेलता है तो देखो रख लेना, नहीं तो वैसे पी एरे आपके पास एक बहुत बढ़िया एक इन, इनका इंटरनेशनल प्लेयर है। आर मगर आपके पास है, ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग में। उसके बाद एस विश्वाकर आपके पास है, एस लोहनी और एफ अंसर। अब मेन बात यह भैया एस विश्वाकर को मैंने रखा क्यों है, तो बहुत बढ़िया प्लेयर है। वैसे पहले मैं आपको बता दूं बी मेहता आपके पास है, आर गौतम अगर खेलता है तो एक बहुत बढ़िया पिक हो सकता है आपके लिए। आसिफ शेख आपके पास ग्रैंड लीग का पिक रहेगा, एस महाराजन आपके पास ग्रैंड लीग का पिक रहेगा। बी रेजमी आपके पास है, सिंह राउत आपके पास है, एस उराऊ के मैंने आपको stats बताए हैं बट इसके खेलने के कम चांसेस हैं। ऐसे ही एस यादव और जे खदका, जे खदका के stats नहीं है बट अगर ये खेलता तो आप ट्राई कर सकते हो। वैसे अगर आप देखोगे तो भैया सबने ग्रैंड लीग के लिए छोड़ा, स्मॉल लीग के लिए छोड़ा ही नहीं है उसे। ए बोहरा आपके पास है, के सिंह एरी आपके पास है, एम तमंग आपके पास है। एम तमंग को ड्रॉप करना चाहते हो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एम तमंग की जगह कोई और प्लेयर ले सकते हो। मैंने एम तमंग को इसीलिए लिया क्योंकि भैया इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, मैंने मैं उस हिसाब से नहीं लेकर जाना चाहता था stats के हिसाब से, बट सिलेक्शन के हिसाब से लेकर गया हूँ मैं। अगर आप वैसे कर रहे हो तो भैया एस तमंग को छोड़ दो, एस यादव को लेकर जा सकते हो, वो भी एक बढ़िया पिक आपके लिए हो सकता है। अब यहाँ पर अगर आप देखो बी खारकी मेरे पास है और डी खंडेल, ये दोनों प्लेयर्स मेरी टीम में होंगे। कुछ प्लेयर्स की अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले अगर मैं इसी टीम की बात करूँ तो भैया कैप्टनसी यहाँ पर मैंने एस विश्वाकर को ही दे रखी है, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर एस लोहनी। एस लोहनी की वाइस कैप्टनसी इतनी ज़्यादा नहीं दे रखी है, ज़्यादातर प्लेयर्स ने captaincy vice captaincy S Vishwakar को दे रखी है। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ ए पी एरिया आपके पास है एफ अंसारी, फिर उसके बाद बी रजमी, ए सिंह राउत रुटेला, फिर उसके बाद ए सिंह एरिया आपके पास है, बी करकी, ए बोरा आपके पास है। उसके बाद अगर आप देखोगे आपके पास जो है भैया डी खंडेल और एम तमंग, तो वो देखकर चलना, ये आपके लिए बिल्कुल स्मॉल लीग की टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर P Ari as a captain, vice captaincy S Mahajan, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे एस विश्वाकर आपके पास है, S Lohani, F Ansari, M Thapa, A Singh Raut. उसके बाद अगर आप देखोगे एस यादव आपके पास है, बी काकरे आपके पास है, बोरा और डी खंडेल, पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है, अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगी, बट ये स्मॉल ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हो, स्मॉल लीग में भी लगाना चाहते हो वहाँ पे भी लगा सकते हो, बट ये वाली टीम है आपके लिए। देखो captaincy A Singh Rautela, vice captaincy यहाँ पर एस लोहानी, पी एरी, फिर उसके बाद आर मगर, फिर उसके बाद यहाँ पर S Vishwakar, A Sheikh, M Thapa, S Yadav, फिर उसके बाद बी कार्की, फिर उसके बाद ए भैरा और डी खंडेल। ये पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। तीसरी और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे के सामने बनाई है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोज़ और भी आते रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।